Hello friends, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, आज हम अपने jade plant ki care कैसे करनी है। अब winter भी धीरे धीरे ख़त्म होने वाली है, तो अभी आप अपने प्लांट की केयर करनी शुरू कर दीजिए। और friends, jade plant crassula ovata, ये छोटा, ये जो बड़ी पत्ती वाला है ये है क्रेसुला ओवाटा, luckyplant है, दोनों ही luckyplant हैं। और ये छोटी पत्ती वाला फ्रेंड jade plant, ये थोड़ा हार्डी प्लांट होता है। इसको जो गार्डनिंग शुरू करना चाहते हैं इस प्लांट से करेंगे तो बहुत ही बेस्ट है ये प्लांट और बहुत ही हार्डी प्लांट है। और इसको luckyplant माना गया है, बहुत ही लक्की है, इसको घर में लगाना चाहिए। कहते हैं जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है घर में पैसे की बरकत होने लगती है, आपके घर में पैसा आने के बहुत सारे सोर्स खुल जाते हैं। तो आप इसको ज़रूर ग्रो कीजिए अपने घर में। और ये इसकी बात करूँ फ्रेंड्स, ये इंडोर प्लांट नहीं है, आप इसको आउटडोर ही रखिए और इसको धूप चाहिए, धूप में आप रखिए। और इसको मई जून की गर्मी से थोड़ा बचा कर रखना है, बाकी आप इसको फुल सनलाइट में रख सकते हैं। तो सनलाइट की बात हो गई है फ्रेंड्स। और इसको पानी पानी इसको बहुत कम देना है। ये देखिए, ये मेरा पॉट बिल्कुल मिट्टी सूखी है, मैं शायद इसमें पानी देना ही भूल गई। और मैंने सर्दियों में जहाँ मेरे रखे हुए थे प्लांट वहीं वहीं पे रखे हुए थे और फिर भी देखिए कितनी ग्रोथ है। पानी इसको मैंने कम ही दिया है winter में, किसी प्लांट में भी मैंने बीस बीस पच्चीस पच्चीस दिन बाद पानी दिया है देखिए, और तभी भी सारे प्लांट मेरे एकदम से ग्रीन हैं। और थोड़े प्लांट मैंने ऊपर ऐसे रखे हुए हैं, ये नीचे तक लटक भी गए हैं फ्रेंड्स। और जब अभी प्रून करने का टाइम आएगा, मैं फरवरी में इनको अच्छी तरह से प्रूनिंग करूँगी। फेब में आप इसको प्रूनिंग करके कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ईजी टू ग्रो है ये। तो प्रूनिंग बहुत ही, हमें अपने प्लांट को बुशी बनाने के लिए प्रूनिंग बहुत ही ज़रूरी है। और दो दो पत्तियां भी बाद में आप इसकी पिंचिंग करते रहिए। ये देखिए मेरी स्टेम देखिए, ये मेरे सारे कटिंग से ग्रो किए हुए प्लांट हैं। और किसी भी पॉट में, छोटे छोटे पॉट में, हैंगिंग बास्केट में मैंने ग्रो किए हुए हैं और बहुत ही अच्छे से ग्रोथ हो रही है। हाँ, यही है कि इनको बस सनलाइट बहुत अच्छी मिलती रहती है तो ये अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। अभी बात फ्रेंड्स इनकी प्रोपगेशन मैंने कटिंग से बताया, इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी ग्रो हो जाती है। आप चाहे इसकी एक इंच की कटिंग लगाएं या चार पाँच इंच की, बड़ी से बड़ी, ये ग्रो कर जाता है। तो आप इसको कटिंग से बहुत इजी टू ग्रो है ये। तो फ्रेंड्स ये देखिए अभी थोड़े गंदे भी हो रहे हैं प्लांट, तो winter था, मैंने इनको शावरिंग नहीं की थी, लेकिन आज मैं बहुत ही अच्छे तरह से अपने प्लांट को धोऊंगी भी, क्योंकि आज धूप भी बहुत हो रही है। तो ये देखिए मैं कटिंग दिख-, दिखाने की कोशिश कर रही हूँ आपको। ये देखिए, ये मैंने कटिंग लगाई थी, ऐसे ही छोटी-छोटी कटिंग मैं ऐसे ही पॉट में डाल देती हूँ तो ये ग्रो हो जाती हैं। और इसी से ही आप बहुत सारे प्लांट अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी सॉइल, पॉटिंग सॉइल की बात करूं फ्रेंड्स, इसकी पॉटिंग सॉइल वेल ड्रेन रखनी है ताकि हम पानी डालें और नीचे ड्रेन हो जाए। अगर पानी रुकेगा तो फिर इसमें रूट्स भी ख़राब हो सकती हैं। और इसको फिफ्टी परसेंट सॉइल रखने के बाद इसमें आप वर्मी कंपोस्ट और थोड़ी सी फंगिसाइड भी डालिए या फिर आप नीम खली भी डाल सकते हैं। यही इसके लिए बेस्ट Fertilizer. थोड़ा सा इसमें राइस हस्क वगैरह भी आप मिला सकते हैं। तो ये देखिए मैं अभी आज इसमें Fertilizer भी डाल रही हूँ। मैंने वर्मी कंपोस्ट डाला है थोड़ा सा, आप वर्मी कंपोस्ट इसमें डाल सकते हैं। एक महीने में एक बार आप इसमें वर्मी कंपोस्ट दें। ये देखिए मैंने बड़ी सी कटिंग लगाई थी, ये भी अच्छे से ग्रो हो रही है। तो इतनी कटिंग्स हैं कि फ्रेंड्स जब मैं कटिंग करती हूँ तो मेरा फेंकने का भी मन नहीं करता, बट बहुत सारी कटिंग्स निकल आती हैं, उसमें से मैं कुछ एक ऐसे ही पॉट्स में लगा देती हूँ। तो अभी फ्रेंड्स इसमें इसके लिए एक और बेस्ट Fertilizer है, ये है चाय पत्ती, क्योंकि चाय पत्ती में नाइट्रोजन अच्छी मात्रा में होता है और नाइट्रोजन से हमारी पत्तियाँ ग्रीन बनेंगी और पत्तियाँ बहुत अच्छे से हेल्दी रहेंगी। तो चाय पत्ती इसके लिए बेस्ट Fertilizer है। आप फ्रेश चाय पत्ती भी पानी में भिगो करके दे सकते हैं और यूज़ की हुई चाय पत्ती आप ऐसे ही एक एक चम्मच अपने प्लांट में डाल सकते हैं। और चाय पत्ती में बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन, फॉस्फोरस भी होता है, थोड़ा पोटेशियम भी होता है और हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए अच्छा है। तीसरा Fertilizer और, और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने एक लीटर पानी लिया है और इसमें मैं यूज़ करूँगी friends N P K fertilizer. N P K भी आप इसमें एक महीने में एक बार डाल सकते हैं। ये देखिए एक लीटर पानी में एक चम्मच एन पी के। ये वाटर सोल्यूबल होता है, पानी में एकदम से घुल जाता है। इसके बाद आप इसको अपने प्लांट में डाल सकते हैं, इसको स्प्रे भी कर सकते हैं और पानी में भी, मिट्टी में भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स तीन Fertilizer मैंने आपके साथ शेयर किए, वर्मी कंपोस्ट, चाय पत्ती और एन पी के। आप अभी दे सकते हैं अपने प्लांट में और फिर फरवरी आएगी तो आप इसको रिपोर्ट भी कर सकते हैं और प्रून भी कर सकते हैं अपने प्लांट को। तो ये एक ऐसा प्लांट है कि आप इसको मनचाही शेप दे सकते हैं, मतलब इसको बोनसाई डेवलप कर सकते हैं आप और टोपियारी भी आप इसकी बना सकते हैं। देखिए मैंने बोनसाई बनाया हुआ है फ्रेंड्स और बहुत ही बुशी प्लांट है ये। अभी अभी आने वाले टाइम पे मैं इसको और अच्छी तरह से शेप देने की कोशिश करूँगी ताकि बहुत अच्छे से ये इसका लुक निकल के आए। और देखिए कितना थिक प्लांट हो गया है ये, इसकी थिक स्टेम हो चुकी है बहुत और इसमें भी मैंने छोटी छोटी सी कटिंग ग्रो की हुई है। तो फ्रेंड्स, और इसमें फ्रेंड्स पेस्ट की बात करूँ, इसमें कभी फंगस वगैरह तो मेरे प्लांट में नहीं लगी, लेकिन कभी-कभी कहते हैं कि मिलीबग लग जाती है, बट मेरे प्लांट में नहीं लगी है। और ये फ्रेंड्स एक Fertilizer और सीवीड आप इसमें और दे सकते हैं, सीवीड एक्सट्रैक्ट या फिर ग्रैनुअल्स भी आप मिट्टी में डाल सकते हैं। तो ये मैंने Fertilizer बताए फ्रेंड्स आपको। और अब मैं अपने प्लांट पे शावरिंग कर रही हूँ क्योंकि गंदे हो रही हैं पत्तियाँ बिल्कुल, और अभी अच्छी तरह से इसको नहलाऊंगी अपने प्लांट को। ये देखिए जितने मेरे इधर प्लांट हैं, बाकी और जो बड़े-बड़े प्लांट हैं वो ऊपर रखे हुए हैं फ्रेंड्स, उनको मैं नहीं उतार सकती और बाद में उनको मैं निकाल करके रिपोर्ट करूँगी। ये देखिए कितने सुंदर हो गए हैं फ्रेंड्स, ये सारे मेरे कटिंग से ही ग्रो हैं फ्रेंड्स, और देखिए कितने हेल्दी प्लांट हैं।
तो फ्रेंड्स, ये थी JADE PLANT के बारे में। आप JADE PLANT ज़रूर लगाइए, बहुत लकी प्लांट है और इजी टू ग्रो है। तो फ्रेंड्स, अगर video पसंद आई है तो Like और share ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.